आमतौर पर ऑस्ट्रेलिया में जुलाई से अगस्त से ही देसी चना की आपूर्ति का ऑफ सीजन आरंभ हो जाता है और अक्टूबर तक जारी रहता है। नवंबर से नई फसल की आवक जोर पकड़ने लगती है और फिर निर्यात शिपमेंट की गति तेज हो जाती है। केंद्र सरकार की अधीनस्थ संस्था ऑस्ट्रेलियाई सांख्यिकी ब्यूरो एबीएस के आंकड़ों के अनुसार अगस्त में ऑस्ट्रेलिया से चना का निर्यात घटकर 15,533 टन पर सिमट गया था, जो सितंबर में सत्तासी प्रतिशत उछलकर 29,026 टन पर पहुंच गए। इसके बावजूद 2023 से 24 सीजन के दौरान सितंबर तक देश से चना का कुल निर्यात चार लाख इक्कीस हजार तीन सौ सैंतालीस टन पर ही पहुंच सका, जो 2023 से 24 सीजन की समान अवधि के शिपमेंट छह लाख पंद्रह हजार चार सौ छप्पन टन से काफ़ी कम रहा। ऑस्ट्रेलिया से मुख्यतः देसी चना का निर्यात होता है। सितंबर में ऑस्ट्रेलिया से भारत को सर्वाधिक तेरह हजार नवासी टन चना का निर्यात हुआ, जबकि इसके बाद पाकिस्तान को 9050 टन तथा बांग्लादेश को दो हजार तीन सौ इक्यावन टन का शिपमेंट किया गया। ऑस्ट्रेलिया में चना की नई फसल की कटाई तैयारी आरंभ हो गई है। उधर कनाडा से काबुली चना के निर्यात में भी अच्छा सुधार आए। वहां से इसका निर्यात अगस्त के 7,819 टन से उनसठ प्रतिशत उछलकर सितंबर में बारह दशमलव चार शून्य पाँच टन पर पहुंच गए। इसमें से तुर्की ने सबसे ज्यादा 2,427 टन, इटली ने एक हजार नौ सौ सड़सठ टन तथा भारत ने एक हजार सात सौ सत्रह टन का आयात किए। अगस्त सितंबर 2024 के दो महीने में कनाडा से कुल 20,224 टन काबुली चना का निर्यात हुआ, जो वर्ष 2023 की समान अवधि के शिपमेंट 27,832 टन से काफ़ी कम रहा। इधर भारत में चना की बिजाई आरंभ हो गई है। Bureau report, market times TV.